हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं सागर यादव एक बार फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे सोल्ट के बारे में जो कि काफ़ी फेमस है बॉडी बिल्डिंग सर्किल में और उसको मोस्टली बोला जाता है the father of the anabolics या फादर ऑफ the steroids या ड्रग्स। तो मॉन्स्टर स्टेरॉइड भी बोला जाता है उसको। तो ऐसा कौन सा स्टेरॉइड है, उसकी क्या डोज है, तो हम बात करते हैं treanbolone के बारे में। ट्रेन जिसके नाम से जाना जाता है, तो इतना पावरफुल है कि उसको फादर ऑफ ऑल स्टेरॉइड या फादर ऑफ ड्रग्स भी बोला जाता है। अब उसके Benefits क्या है, यूज क्या है, उसकी डोज क्या रहेगी, उसके इफेक्ट्स क्या है, और उसको में ऐसी क्या क्वालिटी है कि उसको फादर बना दिया है, ठीक है, या उसको मॉन्स्टर स्टेरॉइड बोला जाता है। सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करते हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी थोड़ी सी फॉर्मेशन पे बात कर लेते हैं। वैसे तो ये डेकाड्यूरोन की फॉर्म फैमिली से ही है, treanbolone भी डेकाड्यूरोन की फैमिली से ही है, क्योंकि गेनिंग करना है आपको, लेकिन इसके केमिकल बॉन्ड्स इस वजह से बनाए गए हैं कि ये साथ साथ में फैट लॉस भी करते हैं। अब सबसे पहले अगर इसको मार्केट में स्टार्टिंग से बॉडी बिल्डिंग में यूज़ नहीं किया गया था, ट्रेन को कभी भी मार्केट में डायरेक्ट बॉडी बिल्डिंग के लिए उतारा नहीं गया था। ट्रेन को उतारा गया था 1970 में फॉर कैटल्स के लिए, फार्मर्स, फार्मर्स के लिए। जब ये मवेशी होती है, गाय भैंस, इनके चारा, चारा जब चरते हैं तो उनकी बॉडी में मसल जनरेट होता है। लेकिन जब फार्मर इसको यूज़ करते थे बिचरी के लिए, मांस के लिए, इनको सेल करते थे, तो उतना अर्न वो नहीं कर पाते थे। तो ये सोल्ट जनरेट किया गया था। इसको इंजेक्ट करने के बाद देखा गया था कि ज़्यादा से ज़्यादा पशुओं में मसल साइज बढ़ गया है, मसल मास बढ़ गया है, रेड मीट बढ़ चुका है, तो वो अधिक पे, पेमेंट अर्न कर सकते थे। तो जब बॉडी बिल्डरों की नज़रें वहाँ पे गई, गंदी नज़रें वहाँ पे गई, उन्होंने देखा कि ये मसल मास बढ़ा रहा है, तो उन्होंने यूज़ करना स्टार्ट कर दिया कि मसल मास तो बढ़ ही रहा है, चाहे वो इंसानों का बढ़े। तो जब बॉडी बिल्डिंग में इस पर्पज से इसको लेके आया गया था, लेकिन ये जब इसका डेरिवेटिव हुआ था, इसको बनाया गया था, तो वे ओनली फॉर एनिमल पर्पज से बनाया गया था, ठीक है। अब ये क्या करता है, मैंने बताया एनाबॉलिक हो कोई भी डेका से भी पाँच गुना ज़्यादा पावरफुल है ये, ठीक है। अब मोस्टली गेनिंग में अगर आपने देखा होगा डेका डेका यूज़ करते तो उससे भी फाइव टाइम ज़्यादा पावरफुल है। ये क्या करता है, सबसे पहले आपके एपेटाइट बढ़ा देता है, आपकी भूख बढ़ा देता है, ठीक है। आपके मेटाबॉलिज्म की जो रेट है उसको फास्ट कर देता है, आपकी वस्कुलरिटी बढ़ा देता है, आपके अग्रेशन को भी बढ़ा देता है, ठीक है। इसके अलावा आपकी बॉडी में नाइट्रोजन रिटेंशन को बढ़ा देगा, आपकी बॉडी में आईजीएफ रिलीज होगा बॉडी में, जो कि आपकी, इससे आपके लिगामेंट अच्छे होंगे, आपके ब्रेन अच्छा होगा, ठीक है। और फ्लेक्सिबल है जैसा कि मैंने बताया था, वाटर होल्ड नहीं होता, एस्ट्रोजन में कन्वर्ट नहीं होता।
जो treanbolone है ये ठीक है, it's a monster steroid. अब मॉन्स्टर क्यों है? क्योंकि इन जो भी स्टेरॉइड होते हैं इसमें एंड्रोजेनिक या एनाबॉलिक एनाबॉलिक एस्ट्रोजेनिक जो भी प्रॉपर्टीज होती है वो अलग अलग होती है। तो इसमें एनाबॉलिक प्रॉपर्टीज और एस्ट्रोजेनिक या एंड्रोजेनिक प्रॉपर्टीज भी सेम इक्वल क्वांटिटी में होती है, जबकि अदर स्टेरॉइड में नहीं होती। और ये एनाबॉलिक से फाइव टाइम ज़्यादा क्वांटिटी रखता है, ज़्यादा पोटेंसिटी रखता है अपने अंदर। तो इस वजह से ये एनाबॉलिक से पाँच फाइव टाइम मोर स्ट्रॉन्गर है, मोर पावरफुल है। इस वजह से इसको फादर ऑफ ऑल स्टेरॉइड बोला जाता है। अब ये इतना फ्लेक्सिबल है कि आप इसको आ, कटिंग में भी यूज कर सकते हैं, गेनिंग में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। बल्क करना हो या लीन करना हो उस हिसाब से आप इसको यूज कर सकते हैं। अब ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसकी एक प्रॉपर्टी होती है लिपोलाइटिक प्रॉपर्टी एंड एनाबॉलिक, दो प्रॉपर्टीज इसमें मिलती है, लिपोलाइटिक एंड एनाबॉलिक। अब ये क्या होता है मैं आपको बता दूं, लिपोलाइटिक होता है फैट बर्निंग जो जोन होता है वो, एंड एनाबॉलिक होता है मसल बिल्डिंग। तो इसमें ये दो प्रॉपर्टीज ऐसी है जिसको जिसकी वजह से ये इतना फ्लेक्सिबल बनता है कि आप इसको लीन गेन में या गेनिंग टाइम पे यूज कर सकते हैं, आप इसको कटिंग में भी यूज कर सकते हैं। बिकॉज ऑफ ये फैट बर्न भी करता है और एट एट द टाइम ये आपकी मसल को जनरेट करता है, मसल को बिल्ड करता है, गेन करता है, ठीक है। बट जैसे कि आपको पता है कि अगर इसके Benefits बहुत ज़्यादा हैं, फाइव टाइम ज़्यादा ये स्ट्रॉन्गर है, तो इसके Benefits भी ज़्यादा होंगे। तो जाहिर सी बात है सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो इसके साइड इफेक्ट भी उतने ही ज़्यादा होंगे, ठीक है। अगर कोई चीज़, कोई मेडिसिन आपको हेल्प कर रही है, एक नॉर्मल मेडिसिन से ज़्यादा हेल्प कर रही है, तो वो आपको कहीं ना कहीं नुकसान भी उतना ही कर रही है। बस डिसाइड आपको ये करना है कि आपको उसका हेल्प पे ध्यान, उसकी Benefits पे ध्यान देना है या उसके साइड इफेक्ट्स पे ध्यान देना है, ठीक है। तो मैं कंप्लीटली इस वीडियो में दोनों चीज़ें आपके सामने रखूंगा। अब बात करते हैं इसके Benefits क्या है, ठीक है। एक तो ये क्या करता है, आपके मसल को एनहेंस करता है, आपकी फैट लॉस को इंक्रीज करता है, आपके मसल बिल्डिंग के प्रोसेस को फास्ट करता है, आपके मसल के, आपके जो प्रोटीन सिंथेसिस है उनको इंक्रीज करता है, आपके स्टेमिना को बढ़ाता है, आपकी स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, आपके पावर को बढ़ाता है, ठीक है। और ये सबसे जल्दी जो पॉसिबल हो सकता है transformation के लिए, वो जल्दी से जल्दी हेल्प करता है आपकी transformation करने के लिए, आपकी फिजिक्स को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, ठीक है। और ये ड्राई लुक देता है बिकॉज ऑफ आर्मोटाइजेशन, इसमें आर्मोटाइजेशन होता है, ठीक है। और ये कभी-कभी डायरेटिक इफेक्ट भी देता है ड्यूरिंग डायरेटिक, यानी कि आपको वाटर होल्ड नहीं होता या एक्सेस वाटर है तो उस एरोमेटाइजेशन की वजह से चला जाता है, डायरेटिक्स की वजह से चला जाता है, क्योंकि इसमें प्रॉपर्टीज होती है तो आपको ड्राई जो लुक मिलती है, लीन गेन जो मसल, लीन मसल जो चाहते हो ना आप, वो आपको मिल जाता है, ठीक है। और इसको आपने देखा होगा कि जब कटिंग टाइम पे बॉडी बिल्डर यूज़ करके आते हैं स्टेज पे, तो उनके मसल डेफिनेशन अच्छे दिख रहे होते हैं। तो वो होता है ट्रेन की वजह से, जो उसके आपके मसल की डेफिनेशन है उसको अच्छा बनाता है, आपके मसल अच्छे दिखते हैं, बड़े दिखते हैं, ठीक है, बोलते हैं फाइबर अच्छे दिख रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये क्या करता है, आपकी जो वेस्कुलरिटी है उसको इंक्रीज भी करता है, क्योंकि इससे आपकी वेस्कुलरिटी इंक्रीज होती है, आपके जो वेन्स है वो पॉप आउट होके दिखती है आपके मसल्स के ऊपर, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपके मसल अच्छे दिखते हैं। अब बात करते हैं इसके जो रिजल्ट्स हैं वो कैसे डिपेंड करते हैं। बहुत लोग सोचते हैं कि हम ज़्यादा डोज ले लें तो हमारे रिजल्ट अच्छे आएंगे, ऐसा नहीं है। रिजल्ट जो स्टेरॉइड के होते हैं या किसी भी मेडिसिन के होते हैं या बॉडी बिल्डिंग में आप अगर आप मसल गेन कर रहे हैं, फैट लॉस कर रहे हैं, आप सोचते हैं कि रिजल्ट कितना जल्दी आएगा, तो डिपेंड करता है आपकी डाइट क्या है, आपके जेनेटिक्स क्या है, आपके वर्कआउट पैटर्न क्या है, ठीक है, आपका न्यूट्रिशन क्या है, ये और आपका स्लीपिंग पैटर्न क्या है, आपकी रिकवरी कितनी हो रही है या नहीं हो रही है, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती तब जाके रिजल्ट आता है, डिसाइड होता है। ऐसा नहीं होता कि आपने एक कोई भी मेडिसिन या कोई भी सॉल्ट इंजेक्ट किया और आप सोच रहे हैं कि आपको रिजल्ट आ जाए, तो वो चीज़ें नहीं होती है, ठीक है। साइड इफेक्ट जो बात करते हैं इसके बारे में, साइड इफेक्ट नॉर्मल है जो सभी स्टेरॉइड के होते हैं, ठीक है। इसमें नोजिया है, वोमिटिंग है, ये सारी चीज़ें हैं, हेडेक है, ये तो चलता ही है, ये तो नॉर्मल जनरली है। इसमें क्या होता है, आपकी स्किन का कलर चेंज हो जाता है, आपकी ऑयली स्किन आ जाती है, एक्ने आ जाते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि पीछे पीठ पे दाने हो जाते हैं या ऑयली होती है, तो वो सारे treanbolone की वजह से होते हैं। हेयर लॉस ज़्यादा होता है आप में इसका, ठीक है, आपके जॉइंट्स ज़्यादा पेन करने लग जाते हैं और रेडनेस होती है स्किन पे, रैशेज वगैरह हो जाते हैं। तो ये थे इसके साइड इफ़ेक्ट। इसके अलावा आपकी जो वॉइस चेंज है वो हो जाती है, इसका जो खास इम्पैक्ट निकल के आता है, ठीक है। आपकी स्वेटिंग ज़्यादा होने लगती है, क्योंकि मैंने बताया था कि ये लिपोलाइजेशन यानी कि फैट बर्निंग प्रोसेस को भी इम्प्रूव करता है, आपके कोलेस्ट्रॉल इंक्रीज हो जाता है और आपके कार्डियोवास्कुलर वैस्कुलरिटी जो उसका रिस्क है वो बढ़ जाता है बिकॉज ऑफ आपका ब्लड प्रेशर हाई होता है। एंड जितने भी स्टेरॉइड होते हैं इनकी टेंडेंसी होती है कि ये बैड कोलेस्ट्रॉल इंक्रीज करते हैं। और मैंने इसको बताया स्टार्टिंग में कि एनाबॉलिक से फाइव टाइम ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, पावरफुल है, तो इसका जो साइड इफेक्ट भी निकल के आएगा ना वो ज़्यादा और पावरफुल निकल के आएगा, तो इससे बैड कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा इंक्रीज होगा, आपके हार्ट पे नेसेसरी लोड जाएगा। और सबसे बड़ी बात जो इसकी ओवरडोज लेते हैं इसके साथ में सिंगल तो कोई यूज़ नहीं करता, इसके साथ में यूज़ करते हैं, तो इससे क्या होता है आपके मैल लैक्टेड यानी आपके चेस्ट के जो निप्पल्स है उसमें आपको दूध आता हुआ दिखाई देगा, तो ये मैल लैक्टेड ये प्रोजेस्टेरोन की वजह से ज़्यादा होता है, ठीक है। अब इससे एक ये स्पेशलिटी भी बोल सकते हैं कि इससे क्या होता है कि इससे एस्ट्रोजन कन्वर्ट नहीं होता, लेकिन मेल, मैंने बोला कि मेल चेस्ट से दूध आता है तो प्रोजेस्टेरोन के साथ इसके केमिकल्स बॉन्डिंग होके वो उस वजह से आता है, ठीक है। तो एस्ट्रोजन का इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
<clears throat> अब बात कर लेते हैं कि एक जो मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखा जाता है ना ट्रेन को यूज़ करने के बाद, आपको कफ आते हैं, जैसे ही आपने इंजेक्ट किया उसके बाद आपको खांसी आने लगती है, ठीक है। वो आती है, इसमें होता है एक बेंजाइल अल्कोहल, उसकी वजह से आपको कफ ज़्यादा आता है। तो वो अगर आपको इंजेक्ट करने के बाद खा कफ आता है तो वो एक या दो मिनट तक होता है, तो वो नॉर्मल इसका साइड इफ़ेक्ट ये दिखाता ही दिखाता है, ठीक है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि इसके प्रिकॉशन क्या है, आप किन किन लोगों को नहीं लेना चाहिए। अगर आपको कैंसर है, प्रोस्टेट कैंसर है, ठीक है, या आपको हार्ट रिलेटेड कोई इश्यूज है, आपको लीवर से रिलेटेड कोई इश्यूज है, किडनी से रिलेटेड है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं जिस कंडीशन में आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि एंड इसकी हाफ लाइफ है दो से तीन दिन की, और जिसकी डोज रहेगी वीक में वो होगी 200 से 500 सौ एम जी पर वीक, ठीक है। आप इसको eight to ten weeks duration use कर सकते हैं। तो ये ऑल सारी डिटेल्स थी treanbolone के बारे में, ठीक है। तो ये ऐसा सोल्ट है जो मार्केट में है, all the monster of steroid इसको बोल सकते हैं। मसल मास बढ़ाने के लिए, स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, पावर बढ़ाने के लिए, ठीक है, वेस्कुलरिटी बढ़ाने के लिए, ये सारी चीज़ें, और साथ साथ में फैट लॉस करने के लिए, आपके मसल को एक अच्छा खासा डेफिनेशन देने के लिए treanbolone को यूज़ किया जाता था। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये टोटली इंफॉर्मेटिव पर्पज़ से बनाई गई है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो। Thank you, love you all.